दोस्तों, जप तप पूजा पाठ की बहुत सी विधियां हुआ करती हैं। भक्ति मार्ग में भी बहुत मार्ग हैं, फिर जप के मार्ग, तप के मार्ग और फिर हठ योग। अब दोस्तों, मैं आज आपको बात बताने जा रहा हूं कि माला का जब आप प्रयोग करते हैं तो किस प्रकार से इसका प्रयोग करेंगे। यूं तो आप मंत्र जप माला के बिना भी कर सकते हैं और हमने आपको उसकी विधि भी बताई है, लेकिन धारणा हुआ करती है कि मंत्र जप करते समय धीरे धीरे करके इस माला में मंत्र शक्ति आने लग जाती है और माला ऊर्जावान हो जाती है दोस्तों। और जैसे जैसे माला ऊर्जावान होती है वैसे वैसे ही मंत्र शीघ्र सिद्ध होने लगते हैं, यानी कि यह हमारा माध्यम का काम करती है। अब कुछ नियम हुआ करते हैं दोस्तों, यदि आप किसी भी पद्धति पे चलेंगे उसके कुछ नियम होते हैं, वही नियमों की मैं जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, जैसे भी आप कहीं से माला लेकर के आते हैं या आपके पास माला अपने पास पुरानी रखी हुई है, सबसे पहले माला को संस्कारित करें, यानी शुद्ध करें। अब शुद्ध कैसे करेंगे? पहले जल से धोएं, फिर दूध से धोएं, फिर जल से धोएं, फिर गंगा जल से धोएं, फिर शुद्ध जल से धोएं और इसके सुमेरु पर फिर तिलक लगा दें। कुमकुम का लगा सकते हैं, चंदन का लगा सकते हैं। आपकी माला दोस्तों संस्कारित और शुद्ध हो जाती है। यह थी आपकी पहली जानकारी। अब दोस्तों दूसरी जानकारी कि आप माला का जब भी प्रयोग करते हैं तो जैसे हम पूजा करते समय अपने स्थान को पवित्र करते हैं, अपने आप को पवित्र करते हैं, अंदर से बाहर से, और पवित्री का मंत्र बोलते हैं। दोस्तों, मंत्र ना बोलें कोई बात नहीं, आप इसे जल के छींटे लगाकर सबसे पहले जब शुरू करते हैं तो सबसे पहले इसको जल के छींटे लगाएं। दोस्तों, इसके पवित्रीकरण के बाद सबसे पहले जिस प्रकार से हम किसी को भी माध्यम चुनते हैं पूजा पाठ में, जैसे दीपक को ही माध्यम चुना तो दीपक के द्वारा हमारे कार्य शीघ्र होने लगते हैं। ये हमने आपको वीडियो में पहले भी बताया है। तो हम दीपक को नमन भी करते हैं, दीपक की पूजा भी करते हैं। यदि हम किसी पुस्तक के द्वारा कोई पूजा कर रहे हैं तो हम पुस्तक की पूजा भी करते हैं, पुस्तक की प्रार्थना करते हैं। इसी प्रकार से सबसे पहले इस माला पर जल के छींटे लगाने के बाद इसको 3 बार नमन कर लें, यानी अपने मस्तक से लगाएं। दोस्तों, अब यह पूजा आपके मंत्र करने योग्य है। अब इससे आप करेंगे तो आपके कार्य शीघ्र सिद्ध होने लगेंगे। अब जानकारी नंबर 4 मैं आपको बता दूं कि माला को खुले रूप में जप ना करें, इस प्रकार से mala jap ना करें। खुले रूप में करने से इसकी ऊर्जा तुरंत ही समाप्त होती रहती है, इसमें ऊर्जा समाहित नहीं हो पाती। और जब यह ऊर्जा से भरेगी नहीं तो आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपका कार्य उतनी सरलता से संपन्न नहीं हो सकेगा। जानकारी नंबर 4 में हम आपको बता रहे हैं कि इस प्रकार की एक थैली आती है दोस्तों, जिसे गोमुखी कहा जाता है। आप इसे अच्छी प्रकार से देख लें, यह बाजार में आपको शीघ्रता से उपलब्ध हो जाती है। इसमें हाथ सीधा चला जाता है इस प्रकार से, और ऐसे इसमें से यूं हाथ बाहर निकल जाता है, यानी कि इस उंगली को फिर अपने को बाहर निकालने, तर्जनी उंगली अंगूठे के पास वाली, और जो अंदर मंत्र जब चलेंगे वह इन दोनों उंगलियों से, बीच की से और अंगूठे से आपको एक एक माला का मनिया सरकाते रहना है हर मंत्र के बाद में। जानकारी नंबर 5 दोस्तों, अब आपने माला इसके अंदर डाल ली है और माला डालने के पश्चात आप जब मंत्र जप करते हैं तो अब यह माला आपकी कहीं पर भी उलझ जाती है। सबसे पहले तो इसे अच्छे प्रकार से हाथ को यूं लपेट लें। अब यह माला कहीं पर भी उलझ जाती है मंत्र करते समय, तब आप दोस्तों क्या करें, माला अंदर ही सुलझ नहीं सकती। सबसे पहले तो ध्यान रखें कि माला उलझे नहीं। आप 2-4 मनिया ही छोड़ने के बाद माला को इस प्रकार से करते रहा करें ताकि माला उलझे नहीं। फिर भी माला आपकी उलझ गई, तब आप माला को बाहर निकालें और इसको अच्छी प्रकार से सुलझा लें दोस्तों। सुलझाने के बाद अब आपने इतनी माला मान लिया जाए कि कर ली थी, आपको नहीं पता आपने कितने किए थे कितने नहीं किए थे, लेकिन यह करने के बाद आपको इसको छोड़ देना है। आपको फिर से यहीं से प्रारंभ करना है, सुमेरु से ही इसे प्रारंभ करना है और फिर यानी कि उन मंत्रों को आप छोड़ दें। दोस्तों 5 नंबर तक आप जानकारियां समझ गए। इसके बाद मैं छठी जानकारी देता हूं। जब आप थैली से आप माला का जप करते हैं तो दोस्तों यह थैली जब आप करते हैं तो अपने नाभि से नीचे ना जाए, आराम से इसे करेंगे तो ये नाभि से नीचे नहीं जाएगी। लेकिन दोस्तों फिर भी नाभि से नीचे चली जाए तो कोई बात नहीं, ध्यान रखें थोड़ा सा ऊपर कर लें। लेकिन नीचे जाते जाते अगर गलती से यह जमीन पर टच हो जाए दोस्तों, तो टच होने के बाद आप इसे शीघ्र ही मस्तक के 3 बार लगा दें, यानी जमीन को टच ना होने दें। दोस्तों इसकी ऊर्जा समाप्त होती रहती है, जमीन पर टच होने से इसकी ऊर्जा धीमी पड़ जाती है। ध्यान रखें आपकी थैली अपनी नाभि से ऊपर रहे। नाभि से ऊपर हम कोशिश करेंगे तो जमीन पर टच होगी ही नहीं दोस्तों, यह आप करके देख लेना दोस्तों।
दोस्तों, किसी भी प्रकार से हमने आपको 6 जानकारियां बताई। अब दोस्तों मान लिया जाए कि आपने मंत्र जप करने हैं 5000, तब आप कैसे करेंगे? माला को कभी भी मंत्र की संख्या से 108 को डिवाइड ना करें। इसमें 108 मणिये होते हैं, इसको कभी भी डिवाइड ना करें। दोस्तों, मंत्र को डिवाइड करने से अच्छा है कि यदि 5000 मंत्र हैं तो आपने 50 माला आपने कर लेनी है, ऊपर की जो माला है उसे जाने देना। दोस्तों, अब मैं आपको 7वीं जानकारी बताने जा रहा हूं। हाँ दोस्तों, ये जानकारी मैंने आपको दी या नहीं ये भी देख लेना कि इस प्रकार से mala jap करते हैं इसमें तो माला के ऊपर से समाप्त होने के बाद और सुमेरु के ऊपर से घूम करके ना जाएं और इसको माला के अंदर ही इस प्रकार से यूं घुमा लें, यूं घुमा करके फिर यहाँ से इसको माला ऐसे जप करें, यानी सुमेरु के ऊपर से आप घूम करके ना जाएं। चलो दोस्तों, हमने आपको 7 जानकारियां बताई। अब मैं आपको 8वीं जानकारी बता रहा हूं कि माला को करने के पश्चात आप माला को कहीं भी बंद करके ना रखें दोस्तों, कि आप किसी बक्से में रख दें या अलमीरा में रख दें या संदूक में रख दें, इस प्रकार से कदापि ना करें। अपनी माला को अपनी जो यह थैली है, गोमुखी है, इसके अंदर ही रहने दें, लपेट दें और इसे अपने पूजा स्थान पर ही अपने भगवान के चरणों में रख दें। या आपने चौकी लगाई हुई है तो वह जो तस्वीर लगा रखी है उस तस्वीर के सामने ही इसे रख दें। दोस्तों, इस प्रकार के हमने आपको 8 जानकारियां बताई। दोस्तों, यदि आप इन 8 जानकारियों को करके मंत्र जप करते हैं ना, तो समझ लेना इनमें जो ऊर्जा भरती है वह ऊर्जा शीघ्र ही आपके मंत्रों को सिद्ध करने में आपको सफलता प्रदान करेगी। करना और इसका लाभ उठाना दोस्तों। अच्छा लगता है दोस्तों तो आपके लिए सिर्फ इतना ही। फिर मिलते हैं दोस्तों नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।